Hello friends, welcome to our channel तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि ऐसे कौन से पाँच काम है जो कि अगर आप किसी भी गौर्वर्मेंट जॉब की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको वो करने ही करने चाहिए वीडियो को अवाइड मत करीगा क्योंकि ये सारी चीजे जो मैं बताना जा रहा हूँ वो fully practical है कि कोई उस type की चीजे नहीं है कि हाँ आपको वैसे बता दी गई तो आप कहेंगे कि हाँ ये तो हम भी करते हैं ये practical चीजे हैं चोटी चीजे हैं बट काफी practical हैं तो ध्यान से देखिएगा इस चीज को और समझिएगा तो आप कहीं ने कहीं खुद भी link कर पाएंगे कि आप जो कर रहे हैं क्या वो सही है अब नहीं तो चलिए फिर में start करते हैं आज की वीडियो को तो सबसे पहली जो चीज है वो है कि read notification carefully यानि कि जिस भी job के आप preparation करते हैं आप जब भी apply करते हैं तो उसका notification आप पूरा पढ़िए पूरा में लोग क्या करते हैं कि थोड़ा सा पढ़ लिए उसके बारे में कि कौन कौन से subject हैं कितने marks के आने वाले हैं बस इतना उनको परसल जाता है स्लेवस भी उनको पता रहता है लेकिन पूरा का पूरा notification पढ़ती ही नहीं है इस वोजे से उनको काफी जड़ा problem आके चलके होती है तो बस यही कहना आप लोग से कि पूरा का पूरा notification पढ़िए ज्यादा time नहीं लेगा उसमें बहुत लगेंगे तो आदे घंटे लगेंगे लिकिन अगर आप preparation कर रहे हैं तो आप notification पूरा पढ़िए कि आपने अभी तक किसी भी job पर notification पूरा पढ़ा है अगर हा तो फिर comment में बताईएगा क्योंकि बहुत से लोग पढ़ना पसंद नहीं करते बोरिंग लगता है उनको बट आप खुद सोचिए कि जिसकी आप preparation कर रहे हैं गर वही बोरिंग लगेगा तो फिर कहां से काम चलेगा तो पढ़ना स्टार्ट करिए काफी उसमें काफी कुछ आपको मिलेगा ऐसा सिखने के लिए आपके job के बारे में तो काफी आपके problems कम हो जाएंगे उससे और दूसरा जो चीज है कि आपका preparation time जो होता है जो preparation period होता है वो आप कब रखते हैं जैसे कुछ लोग होते हैं तो preparation करते हैं तो वो किसी post की नहीं करते हैं वो government job को preparation करते हैं अब यह government job को उनसी post होती है government job जानी कि अगर वो वीडियो का form आ रहा है तो उसको भी apply करेंगे SSC का MTS आ रहा है वो भी डालेंगे SSL आ रहा है वो भी डालेंगे कोई otherwise कहीं पुलिस की कोई भरती आ गई तो उसको भी डाल लग है तो यह इस टाप से preparation कहां हो पाएगी आपकी एतनी सारी jobs हाचकल आ रही है अलग-अलग department में सबका slaves अलग रहता है कुछ subjects भले change होंगे कि इसमें English आ रहा है तो उसमें English नहीं Hindi आ रहा है तो ऐसा नहीं कि दो चीज में Hindi आ रही है तो दोनों का slaves भी सेम हो सकता है उसको slaves अलग ही हो और level भी अलग होता है papers का तो यह जो government job की preparation करते हैं वो लोग थोड़ा सा इसको जारा धहनने कि आप government job की preparation नहीं आप अपने particular post की preparation करिए जिसके लिए आप त्यारी कर रहे हैं आप को जी पोस्ट सेलेट कर लीजिए और क्या होता है से लोग जब notification आता है फिर उसकी बाद पढ़ना start करते हैं एक डिड़ महिने दो महिने का जो भी time होता है तो उसमें start करेंगे फिर उसमें पढ़ाई कर रहे हैं दो महिने बाद दूसरा notification आया वो बंद अब उसको start कर दिये तो दो महिने में कहा competition निकलेगा आपका notification आने के बाद revision होता है preparation ने start होती है तो इसलिए जिस भी job कि आप preparation कर रहे हूं पहले आपका aim तो वह होना ची कि आप करना क्या चारहे है फिर आपको जब पता चल गया कि हमीज़ आपके preparation कर रहे है फिर आप उसका syllabus अच्छे से examine करिए और daily उसकी preparation करिए जैसे आप coaching आते हैं वैसे आप daily preparation करिए उसके लिए time नकालिए चार गंटे पांच गंटे जितना भी आपको देना है उस particular job के लिए दीजिए ना कि government job के लिए दीजिए जो आपको चाहिए उसके लिए आप दीजिए उसका syllabus मान लीजिए English है math है और reasoning है उसमें Hindi नहीं आ रही है तो आप उसको त्यार करिए अगर GS है और English है तो आप उसको त्यार करिए और ये भूल जाये कि जब notification आएगा फिर हम त्यार करेंगे आपको वही routine daily follow करना है notification चाहे अगले महिने आ रहा है चाहे छे महिने बाद आ रहा है उससे आपको पतल भी नहीं होना चाहिए नोटिफिकेशन सेप्टमबर में आएगा तो हम जो हमाई से स्टार्ट करेंगे ऐसा नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी तो ये सारे चीज़े आप लोग देखिए का जरूर ठीक है और next तो सबसे बड़ी गलती आप लोग कर देते हैं कि अगर कम पोश्ट हैं जैसे कि 30 पोश्ट है, 40 पोश्ट है या 20 पोश्ट है तो काफी सारे लोग अपलाई ही नहीं करते हैं तो उसने कहा इस पे होने वाला है मेरा पट ये भी बहुत गलत चीज़ होती तो आप ये भी सोचते हैं कि जब 800 में नहीं हुआ तो फिर मेरा 500 में भी नहीं होगा तो ये तो बिलकुल ही वाहिया से चीज होती है जो लोग भी सोचते हैं ऐसा कि मेरी 800 पोश्ट में 500 पोश्ट में सेलेक्शन मेरा हुआ नहीं और अब 10-12 पोश्ट आईए तो मेरा नहीं हो पाएगा ये बिलकुल ही गलत चीज है आप अप्लाई करिए और उसमें बहुत ही सही कमपटिशन रहता है अनि कि इतने कम लोग अप्लाई करते हैं और आप भी तो प्रिप्रेशन किये ना तो बहुत सारे फ़र्म पढ़ेंगे जिस बंडे को पता भी नहीं है कि उस पोश्ट का स्लेवर्स क्या है वो भी फ़र्म डालता है लेकिन जहां लिमिटेड पोश्ट है वहां सिर्फ वही फ़र्म डालता है जो की प्रिप्रेशन कर रहा है और ये वीडियो उसी के लिए है जो की प्रिप्रेशन कर रहा है और नेक्स्ट इप है कि आप लोग पर्टे टाइम काफी अदा टेंसर ले लेते हैं ये बहुत गलत चीज है बिल्कुल प्रेशर रिलीज करिए अपना प्रेशर रिलीज करके तब स्टड़ी करिए प्रेशर रिलीज मतलब किया कुछ लोग सुसते हैं कि अब चार मेने एक्जाम बचा हुआ है अब टीवी नहीं देखना है मुझे मुझे मुबाइल नहीं उस कर रहा है गेम नहीं खिलना है कहीं बाहर जाना बंद तो इस वज़े से क्या होता है आप खुद के उपर एक बग़त बड़ा प्रेशर बना लेते हैं और प्रेशर होता आपको इक्जाम का आपके माइड में होता है कि एक्जाम बहुत बड़ी चीज हो गई है इसलिए pressure को release करिए वो अच्छा effect नहीं करेगा आपके mind के उपर और ये सारी चीज़ें आप लोग को बताने कीज़ें आप लोग पहले से कहीं ने कहीं से जानते होंगे कि pressure किसी भी तरीके से किसी के लिए भी अच्छा नहीं होता चाहे वो physically हो या फिर mentally हो तो मेरा suggestion आप लोग को यही है कि आप disturb ना होईए किसी भी एक्जाम को चाहे आपका performance बिसलि एक्जाम में कित्ता भी बेकार हो या फिर जादा अच्छा है फिर भी आप बोज़र excited मत होईए तो pressure वाली study बिल्कुल छोड़ दीजी इंजवाय करके पढ़ाई करिए हाँ आप अपना fixed routine मनाईए कि मुझे इतने गंटे पढ़ना है और ये ये subject पढ़ना है डेली आप टच करिए बस उसके बाद आप इंजवाय करिए अपनी life को आप sound भी सुनिए, mobile भी चलाईए, game भी के लिए सब कुछ करिए, बट ये सब चीजें करने के बाद आपको करना है, अपनी study को complete करने के बाद जैसे काफी friends होते हैं अगर दो महेने पहले उनका exam होता है तो mobile से facebook हटा देंगे, whatsapp हटा देंगे और खेलना अगर खेलने कुछने जाते ही और कोई game नहीं खेला था इस बार तो इसका निकल ली जाना चाहिए और वो खुद भी अपने पर pressure बना लेता है तो pressure बहुत ज़्यादा नुकसान करता है आप वहाँ पर जाएंगे तो exam में आपके उपर जो pressure रहेगा आपके घर में है या फिर कहीं कोई friends आया है कोई party अटेंड करनी है तो मेरे recording आप सभी को जाना चाहिए क्योंकि आप अपना study का जो time है जो study period है आप उसको complete करके जा रहा है तो मेरे साब से इसमें कोई बुराए नहीं है कि आप exam time, शादी या फिर party में नहीं जाएं या फिर आप खेलना कूदना बिल्कुल बन कर दें Facebook भी चलाइए, WhatsApp भी चलाइए, सब चलाइए गेम भी के लिए बट अपने एक limit में अपना एक time fix करके क्योंकि हम सब इतने समझदार हैं कि हमें पता है कितनी दिर किसका use करना चाहिए लेकिन हम फिर भी नहीं करते हैं और जो last की tip है ये तो बहुत ही अच्छी tip होगी आप लोग के लिए कि जो आप संडे वाला दिन होता है उसको छुटी मुद बनाईए उसको एक special day बनाईए special day आप कैसे बना सकते हैं कि जो study आप करते हैं वो इस तरह की कीमत करिएगा कि मैं 10 दिन में ये इतना complete करूँगा बेस दिन में इतना complete करूँगा इस तरह के नहीं जैसे school होती है जैसे colleges होते हैं वैसे ही आप सिर्फ Monday से Saturday तक अपने study के schedule को follow करिएगा अगर Sunday की हम बात करें तो Sunday को आप लोगो schedule को पूरा भूल जाएए Sunday को जो आपको time होगा वो सिर्फ और सिर्फ revision का होगा आपने जो भी पढ़ाएगी आपने current affairs पढ़ाएगा अपने GS में कुछ पढ़ाएगा है English के rules है math के आपने question solve किये है reasoning में कोई topic है वो सब चीज़ आप एक बार revise करते है और revise करते time ध्यान रखेगा कि सबसे पहले आपको weeks भरके vocab से आथ करने कुछ भी new नहीं पढ़ेंगे आप Sunday को जो आपने Monday to Saturday पढ़ाई की है वही आप अच्छे से त्यार करेंगे और फिर stress मतलब दिमाग से निकाल लिजेगा कि अगर आपको जब revision time पूरा हो गया फिर आपको लेकर नहीं बैठना है कि कुछ लोग क्या करते है कि अगर चार गहंटे में revision कर दिये सुचते हैं संडे आज तो पूरा दिन बचा हुआ है कोचिंग मन में कहीं आना जाना नहीं है चलो आगे का पढ़ लेते हैं तो ये चीज़ आप नहीं करिए क्योंकि week बर की study के बाद अगर लगातार हम पढ़ते रहते हैं पढ़ते रहते हैं तो ये जो कुछ tips थी ये पूरी की पूरी practical है छोटी-छोटी चीज़े हैं किसी book की बात नहीं है ये कि book में देखके आपको ये tips बताए जा रहे हैं इंटरनेट की tips नहीं है ये ये real चीज़े हैं जो कि आप सब लोग हो सकता है ना करते हो हो सकता है को स्लोग करते हो तो जो लोग नहीं करते हैं वो लोग आज से करना start करते हैं बहुत जल्दी आपको results मिलेंगे तो friends अगर आपको वीडियो अच्छी लगए तो please like करिए का और share करिए अपने friends के साथ और subscribe करिए का हमारे चैनल को मिलते हैं next video में तब तक के लिए good bye